नमस्कार मैं रंजन आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं मिर्सल पाव जो गंबई की फिर्मस्टी से यह मैंने समां तयार कन दिया है इसका मिर्सल का ग्रेवी बनाने के लिए यह दो टमाटर का पिवरी एक बड़ा कांधा बारिक काट के धन अध्रक लासुंका फेस्ट एक टेबल स्पून गरम मसाला एक टेबल स्पून खल्दी एक टेबल स्पून लाल मेश्ची पावडर अभी मैं गैस चालू कर लिया है अब जा रही हूं इसमें डालने तेल तेल इसमें थोड़ा ज्यादा लगता है तीन बड़े चिम्मच ते अच्छे से गरम करेंगे अच्छे से गरम करेंगे तेल मेरा हो गया है इसमें दो कड़ी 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 जब देखका हुआ है कांदार ब्राउन होते तर इसे भूल गेंगे अधरक लासुन का पेस्ट अधरक लासुन पेस्ट के लिए इसमें मैंने नव दस लासुन की कली अली एक बाड़ा टुकड़ा अधरक कली का अध लेखीवा उली एके लाद कर लास hours एको लासुन, कि अवरक कि की का लेकी लासुन आकि है और। कांदा मेरा अभी बोल्डन प्राउन हो गया, अब इसमें मसाला हेट करेंगे, मेडियम खिलेम पे करेंगे, अब अब टेबल स्टोने थंदी पाउडर, अब टेबल स्टोन गरम मसाला, अब तमाटर के युदि, अब टेबल स्टोन गरम मसाला, अब देप, टमाटर के युदि, अब टेबल स्टोन गरम मसाला, अब टेबल स्टोन गरम मसाला, अब गेफ, ती घुदि, अब इसको अच्छे सी मासाला भूनेंगे जब तक मासाला तेल में छोड़ेंगे इसको मैंने रोस्ट कर लिया है जिसमें 3-4 कस्मीरी मिर्ची है एक बड़ा कांदा है 2-3 तुकड़ा डाल चिन्नी का तीन-4 लोंग दस बारा दाना काली मिर्च है तीन बड़े शिम्मस धनिया इसको मैंने भून लिया थंडा हो गया इसको मैं तयार करती है अब इसे मैं पीस लोगी तब तक मेरा मसाला भी होने आया के लिए में तो बड़ा आया भी है झाला भी है झाला भी है झाला मेरा ये तयार भू रहा है अब इसको भी डाल के खोड़ा भूनेंगे मसाला मेरा तयार भू रहा है और इसमें मैं दो गिलास पानी एक करनेंगे इसमें इसका ग्रेपी पतला रहता है अब इसको भी खास करणों 10 मिनट तर मैं ये मताला खयाल किया बूजा आब रहा है अब रही इसकी दाड़ भी रहते इसमें थोड़ा पानी मैं आप रहत करनेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इसमें में नमर डालूंगे आप चाहे तो इसमें पूल अठी भी डाल सकते तो आप दो कर दो कि आप दो कि मारे आप मुंम मज़ी कम पसंद दर दें ग्रेवी मेरी पक गई है इसे मैंने 5-7 मिन तर पकाया अब मैं इसे सब खोंगे अगर मेरा वीडियो पसंदा है, मेरे जैनल को लाइक करें, सब्स्क्राइब करें